दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel educationmeet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले एक कंपनी के वित्तीय विवरण के बारे में। दोस्तों हालांकि हमने तीन चार वीडियो पहले भी पढ़े थे, लेकिन दोस्तों गलती से हमने वो ओल्ड सिलेबस के अनुसार पढ़ लिए। तो आज से दोस्तों हम उसके वीडियो यानी financialstatementsofacompany के चैप्टर के वीडियो दोस्तों आज हम न्यू सिलेबस के अनुसार कवर करेंगे। तो आइए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। जैसा कि दोस्तों मैंने पहले जो वीडियो बनाया था उसके पार्ट फर्स्ट में बताया था आपको कि कंपनी के जो financialstatements होते हैं उसमें दोस्तों क्या-क्या इंक्लूड किया जाता है। दोस्तों मैंने बताया था उसमें profit and loss account include होता है, balancesheet इंक्लूड होती है, इसके अलावा दोस्तों कैश फ्लो स्टेटमेंट भी इंक्लूड होता है। दोस्तों इस चैप्टर में हम क्या-क्या कवर करेंगे, इस चैप्टर में हम दोस्तों balancesheet और profit and loss account cover करेंगे। तो आइए दोस्तों सबसे पहले देखते हैं balancesheet. दोस्तों balancesheet हम काफ़ी टाइम पहले से बनाते हैं, हमने इलेवेंथ क्लास में भी सीखा है और दोस्तों इस क्लास में भी हमने कई चैप्टर में balancesheet बनाई है। लेकिन, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हमें एक नए ढंग से balancesheet बनानी होगी। कंपनी अधिनियम 2013 की अनुसूची थर्ड के अनुसार बताया गया है दोस्तों उसमें कि कैसे आपको balancesheet बनानी है। दोस्तों 1 अप्रैल 2011 के बाद जो भी स्टेटमेंट्स बनाए जाएंगे कंपनी के, वो दोस्तों इस नियम के अनुसार ही बनाए जाएंगे। हालांकि दोस्तों ये नियम बैंकिंग कंपनी पर लागू नहीं होता है। तो आइए दोस्तों आप देखते हैं कैसे क्या balancesheet बनानी है। दोस्तों बेसिकली हम balancesheet बनाते थे, उसमें दो साइड होते थे, एक तो लायबिलिटी साइड और एक असेट साइड। इसमें दोस्तों हम वर्टिकल फॉर्म में बनाएंगे, एक लंबे रूप में बनाएंगे। और दोस्तों इसकी खास बात यह है कि हम balancesheet में जो जो भी आइटम लिखेंगे उसका दोस्तों हमें एक नोट भी नीचे देना होगा। उस नोट में दोस्तों हमें समझाना पड़ेगा कि यह आइटम क्यों लिखा है और दोस्तों इसके अलावा इस आइटम में जो अमाउंट लिखा है वो किस प्रकार आया है, वो नोट में हमें पूरा समझाना पड़ेगा। तो दोस्तों इसमें हमारी सबसे पहली मेन हेडिंग जो होती है वो दोस्तों होती है इक्विटी एंड लायबिलिटीज। पहली main heading equity and liabilities. अब दोस्तों लायबिलिटीज तो हम पहले भी लिखते थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इक्विटी भी लगाया हमने। क्यों? क्योंकि दोस्तों एक कंपनी है और ये शेयर से चलती है, तो यहाँ पर दोस्तों नाम होगा इक्विटी एंड लायबिलिटीज। तो दोस्तों इक्विटी एंड लायबिलिटी हमारी मेन हेडिंग और उसमें एक सब हेडिंग आएगी जिसका नाम होगा दोस्तों share holders fund. Share holder fund मतलब दोस्तों जो हमारी कंपनी के शेयर होल्डर है उनका फंड, उनका पैसा। तो इसमें वो वो आइटम आएंगे जो कि उन शेयर होल्डर से रिलेटेड है, जो कि उनके हैं, उनके भाग के हैं, वो दोस्तों कहे जाएंगे शेयर होल्डर्स फंड। उनका पैसा कंपनी में किस किस रूप में है।
मतलब मतलब दोस्तों जैसे इसमें पहला पॉइंट आएगा शेयर कैपिटल, मतलब शेयर होल्डर्स फंड में हम पहला लिखेंगे शेयर कैपिटल। हाँ भाई, कंपनी की इतनी शेयर कैपिटल है, अब वो चाहे दोस्तों इक्विटी भी हो सकती है, प्रेफरेंस भी हो सकती है, मतलब शेयर के रूप में शेयर होल्डर का इतना पैसा है तो वो इसमें आएगा दोस्तों शेयर कैपिटल के नाम से। इसके बाद दोस्तों शेयर होल्डर्स फंड में क्या क्या आ सकता है, इसके बाद दोस्तों आ सकता है रिजर्व एंड सरप्लस। अब दोस्तों आप पूछोगे कि reserve and surplus share holders fund में क्यों आया, कि ये शेयर होल्डर्स का कैसे है। तो दोस्तों ये ऐसे है, रिजर्व कैसे बनाया जाता है, रिजर्व दोस्तों कंपनी के प्रॉफिट में से ही बनाया जाता है। और दोस्तों प्रॉफिट किसका होता है, प्रॉफिट दोस्तों शेयर होल्डर्स का ही तो होता है, जो कंपनी में पैसा लगाते हैं उन्हीं का तो प्रॉफिट है। आप उन्हीं के पैसे से रिजर्व बना रहे हो तो ये उन्हीं का पैसा हुआ ना, एक्चुअली रिजर्व भी उन्हीं का हुआ। इसलिए दोस्तों शेयर होल्डर्स फंड में हम रिजर्व भी लिखते हैं। और दोस्तों रिजर्व एंड सरप्लस, अब दोस्तों आप बोलोगे सरप्लस कैसे, तो दोस्तों सरप्लस का मतलब होता है जब कंपनी के मतलब कभी ज़्यादा लाभ हो जाते हैं, लाभ बच जाता है, डिविडेंड वगैरह सब बांट दिया, सारा इंटरेस्ट चुका दिया, सब पे कर दिया, उसके बाद भी कुछ लाभ बच जाते हैं, तो वो दोस्तों होता है सरप्लस, ज़्यादा लाभ हो जाना, तो वो भी दोस्तों शेयर होल्डर का है, इसलिए दोस्तों वो भी शेयर होल्डर फंड में लिखा जाता है। इसके बाद दोस्तों तीसरा अमाउंट आएगा इसमें शेयर होल्डर्स फंड में, money received against share warrant. Money received against share warrant, इसका क्या मतलब है दोस्तों? इसको दोस्तों आप बोल सकते हैं कि भविष्य के शेयर होल्डर्स का फंड। कैसे दोस्तों, जब एक कंपनी अपने शेयर इश्यू करती है ना, तो दोस्तों अगर ज़्यादा आवेदन आ जाते हैं तो पूरे इश्यू नहीं कर पाती, आपको भी ये पता होगा। तो दोस्तों इस कंडीशन में एक कंपनी क्या कर सकती है कि जिन लोगों को दोस्तों कंपनी शेयर इश्यू नहीं कर पाई उनको दोस्तों कंपनी शेयर वारंट दे देती है। ये दोस्तों एक तरह का सर्टिफिकेट ही होता है, और शेयर का जो सर्टिफिकेट होता है ना, एक अंश का जो सर्टिफिकेट होता है उसी के जैसा होता है, तो शेयर वारंट दे देती है। और दोस्तों शेयर वारंट कब काम आता है, जब कंपनी री इशू करेगी ना शेयर को, कभी दोबारा इशू करेगी ना, तो दोस्तों वो शेयर वारंट असली शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा, असली शेयर में बदल जाएँगे। मतलब आज हमने पैसा तो दे दिया और कंपनी हमें शेयर नहीं दे पाई, लेकिन शेयर वारंट दे दी, तो भविष्य में वही शेयर वारंट दोस्तों बदलकर शेयर हो जाएँगे, तो वो भविष्य का शेयर होल्डर का फंड हुआ, वो शेयर होल्डर्स का ही पैसा हुआ। इसीलिए दोस्तों हम इसको भी किस में लिखेंगे, शेयर होल्डर्स फंड में। तो इसी के साथ दोस्तों हमारी पहली जो सब हेडिंग थी वो पूरी हुई, जिसका नाम था दोस्तों शेयर होल्डर फंड। हमारी पहली मेन हेडिंग कौन सी थी, मेन हेडिंग दोस्तों थी इक्विटी एंड लाइबिलिटीज। उसमें दोस्तों हमने पहली हेडिंग डाली थी share holders fund. Share holders fund में हमने तीन पढ़े, शेयर कैपिटल, दूसरा रिजर्व एंड सरप्लस, इसके बाद दोस्तों तीसरा हमने पढ़ा money received against share warrant. इसके बाद दोस्तों दूसरी हमारी सब हेडिंग है Share application money pending allotment, share application money pending allotment. इसका क्या मतलब है दोस्तों? इसका मतलब है कि कंपनी ने एप्लीकेशन का पैसा तो ले लिया, कंपनी के पास एप्लीकेशन का पैसा आ चुका है शेयर्स की, लेकिन कंपनी अब तक अलॉट नहीं कर पाई और दोस्तों इस दौरान कंपनी को अपने फाइनल अकाउंट्स तैयार करने पड़ गए। तो दोस्तों इसका मतलब है एप्लीकेशन मनी हमारे पास पड़ी है लेकिन उनको अलॉट करना बाकी है। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में फाइनल अकाउंट्स बनाते समय वो राशि share application money pending allotment के रूप में लिखी जाएगी। इसके बाद दोस्तों हमारा तीसरा पॉइंट होगा नॉन करंट लाइबिलिटीज। पहला पॉइंट था दोस्तों शेयर होल्डर्स फंड, दूसरा पॉइंट था दोस्तों share application money pending allotment, तीसरा पॉइंट दोस्तों हमारा है नॉन करंट लाइबिलिटीज। तो दोस्तों जैसा कि नाम से ही इससे पता चलता है नॉन करंट, जो करंट नहीं है। करंट कौन से होंगे दोस्तों? जो हमें 12 महीने के अंदर चुकाने हैं, जो हमारे 12 महीने के अंदर वाले दायित्व है ना, वो करंट पे आएंगे, और बाकी 12 महीने से अधिक समय वाले जो हमारे दायित्व है नो, वो नॉन करंट पे आएंगे। जैसे, जैसे दोस्तों लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, इसके अलावा दोस्तों long term provisions, deferred tax liabilities या फिर अदर लॉन्ग प्रोविजंस। तो दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स और लॉन्ग टर्म प्रोविजंस क्या होंगे? जो एक साल से ज़्यादा समय के लिए, मतलब दोस्तों कोई लोन है जो हमें एक साल बाद चुकाना है तो वो लॉन्ग टर्म में आएगा। इसके अलावा कोई प्रोविजन है जो कि एक साल से ज़्यादा के लिए हमें बनाना पड़ेगा तो दोस्तों वो लॉन्ग टर्म प्रोविजंस में आएगा। इसके अलावा दोस्तों तीसरा पॉइंट है डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज, ब्रैकेट में नेट। दोस्तों डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज़ का क्या मतलब है? इसका दोस्तों सीधा सा मतलब ये है कि आपने अपनी कुछ एस्टिमेटेड इनकम मानकर टैक्स पे कर दिया। मतलब आपने माना कि मेरी एक करोड़ की इनकम होगी, उसके अनुसार आपने टैक्स पे कर दिया। ये टैक्स पे दोस्तों कब किया आपने? जैसे आपका जब फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है उसकी स्टार्टिंग में या उसके मिड में कभी भी कर दिया, मतलब फाइनेंशियल ईयर के एंड होने से पहले ही आपने कभी कर दिया। अब दोस्तों जब आप अपने फाइनेंशियल अकाउंट्स बनाते हैं उसमें दोस्तों पता चलता है कि आपकी इनकम जो है ना वो एक करोड़ के बजाय डेढ़ करोड़ हो गई। एक करोड़ आपकी इनकम होनी थी, आपने एस्टिमेशन इतना लगाया था और उसके अनुसार आपने टैक्स पे कर दिया था, लेकिन आपकी एक्चुअल इनकम जो होगी डेढ़ करोड़ हो गई। तो ये जो पचास लाख का दोस्तों अंतर है ना, इस पर जो टैक्स बनेगा वो दोस्तों आएगा डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज। इस पर जो दोस्तों ज़्यादा टैक्स बनेगा वो आएगा दोस्तों डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज। अब दोस्तों क्योंकि इस साल तो हम चुका नहीं पाएंगे क्योंकि हम अब खाते बंद कर रहे हैं, तो अगले साल हम ये चुकाएंगे, तो अगले साल चुकाएंगे, इसलिए दोस्तों ये हम नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के रूप में लिखेंगे। तो इस तरह दोस्तों हमारा तीसरा जो पॉइंट है वो भी क्लियर हुआ। दोस्तों हमने शुरुआत की थी इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ से, उसके बाद दोस्तों हमने पढ़ा शेयर होल्डर्स फंड, उसके बाद दोस्तों हमने पढ़ा share application money pending allotment, उसके बाद दोस्तों तीसरी हेडिंग हमने पढ़ी नॉन करंट लाइबिलिटीज़। उसमें दोस्तों हमने चार पढ़े, long term loans, long term provisions, deferred tax liabilities और अदर लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। अब दोस्तों क्या बचता है हमारा करंट लाइबिलिटीज़।
तो दोस्तों सिंपल सा है, जो नॉन करंट नहीं है वो करंट है, मतलब जो एक साल के अंदर हमें पे करने, एक साल के अंदर वाली हमारी लाइबिलिटीज़ है वो करंट में आएगी। तो जिसमें शॉर्ट टर्म बोरोविंग्स है, शॉर्ट टर्म प्रोविजंस है, ट्रेड पेबल्स हैं और अदर करंट लाइबिलिटीज़ हैं। इसमें दोस्तों आप short term borrowing, short term provision तो समझ गए होंगे जो एक साल के अंदर वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों एक टॉपिक है इसमें ट्रेड पेबल्स। ट्रेड पेबल दोस्तों बेसिकली क्या है, बिल्स पेबल ही है। मतलब दोस्तों जब हमारी उधार परचेज होती है तो उस समय कई बार जैसे बिल्स पेबल लिखा जाता है ना, तो उसी प्रकार का दोस्तों ट्रेड पेबल होता है। इस तरह दोस्तों हमारा इक्विटी एंड लायबिलिटी पूरा हुआ। दोस्तों इसमें हमने चार सब हेडिंग पढ़ी है, ध्यान रखना। Share holders fund, share application money pending allotment, non current liabilities और करंट लायबिलिटीज। एक तरह से मतलब लायबिलिटी साइड का काम हमारा पूरा हो चुका है। अब दोस्तों हम मूव करेंगे असेट साइड की ओर। तो दोस्तों असेट्स में दो मेन हेडिंग होगी, क्या क्या दोस्तों, नॉन करंट असेट्स और करंट असेट्स। अब दोस्तों नॉन करंट असेट्स में पहली हेडिंग होगी फिक्स असेट्स की। फिक्स्ड असेट्स की। फिक्स्ड असेट्स दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं, लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी वगैरह दोस्तों ये फिक्स्ड असेट्स में अंदर आते हैं। और दोस्तों इसमें चार आइटम, चार कैटेगरी को इसमें डिवाइड किया गया है, tangible assets, intangible fixed assets, इसके अलावा कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस और, और इंटेंजिबल असेट्स अंडर डेवलपमेंट। तो दोस्तों टेंजिबल का मतलब जो हमें दिख सकती है, लैंड है, बिल्डिंग है, मशीनरी है, टेंजिबल के अंदर आती है। इंटेंजिबल के अंदर क्या क्या आते हैं जो हमें दिखती नहीं है, जैसे कोई पेटेंट है, ट्रेडमार्क है, कॉपीराइट है। तो दोस्तों ये हमारी इंटेंजिबल असेट्स में मतलब दिखती नहीं है दोस्तों, लेकिन यह हमारी असेट है, इसलिए दोस्तों इंटेंजिबल असेट्स के रूप में आती है।
अब दोस्तों जैसे पेटेंट क्या होता है, पेटेंट जैसे आपने कोई नया प्रोडक्ट बनाया, कोई नई टेक्निक या कोई नया आविष्कार किया हो, तो यदि आप उसका पेटेंट करा लेते हैं तो दोस्तों कोई दूसरा उसकी नकल नहीं कर सकता, मतलब उस प्रोडक्ट पर दोस्तों आपका ही एकाधिकार होगा। और यदि दोस्तों कोई व्यक्ति ऐसा करना चाहता है, मतलब आपने जो प्रोडक्ट बनाया वैसा बनाना चाहता है, तो दोस्तों उसकी आपसे अनुमति लेनी होगी।
इसलिए दोस्तों ये चीज़ें इंटेंजिबल असेट्स में गिनी जाती है। इसके बाद दोस्तों हमारा फिक्स असेट्स के अंदर आता है कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। मतलब दोस्तों यदि आपकी कोई बिल्डिंग है, कोई ऐसी असेट जो अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है, बनी नहीं है, अगर पूरी तरह से हो जाएगी तो वो टेंजिबल असेट्स में आ जाएगी। आप कोई फैक्ट्री बना रहे हो, कारखाना बना रहे हो, वो अब अभी अधूरा है, उस पर काफ़ी पैसा आपने इन्वेस्ट कर रखा है, तो दोस्तों ये चीज़ें आएंगी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। इसके बाद दोस्तों आ-, आता है इंटेंजिबल असेट्स अंडर डेवलपमेंट। तो जैसे दोस्तों यदि आप कोई पेटेंट, कॉपीराइट या ट्रेडमार्क, इनको दोस्तों क्या करना पड़ता है, रजिस्टर करना पड़ता है एक तरह से ये मान लो, मतलब आपका बनाने केवल आप ही ऐसा ट्रेडमार्क कॉपीराइट यूज कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको लाइसेंस लेना होगा एक।
तो आपने दोस्तों पेटेंट के करने के लिए आपने आवेदन कर रखा है, तो यदि ऐसी कंडीशन है तो दोस्तों वो कहलाएगी under development, intangible assets under development. तो इस तरह दोस्तों हमारी नॉन करंट असेट्स में फिक्स असेट्स पूरी हुई। और दोस्तों नॉन करंट असेट में क्या क्या आते हैं, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आ सकते हैं, डेफर्ड टैक्स असेट्स। दोस्तों जैसे हमने डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज पढ़ा था, मतलब आपकी इनकम तो ज़्यादा थी लेकिन आपने कम इनकम के हिसाब से टैक्स पे कर दिया। अब, अब लोग दोस्तों इसमें डेफर्ड टैक्स असेट्स क्या होगा, इसमें दोस्तों आपकी इनकम तो कम हुई लेकिन आपने दोस्तों ज़्यादा इनकम मानकर टैक्स पे कर दिया, तो वो दोस्तों आपकी संपत्ति है। तो दोस्तों आप अगले साल कम टैक्स पे करोगे तो दोस्तों ये आएगा डेफर्ड टैक्स असेट्स। इसके अलावा दोस्तों नॉन करंट में क्या क्या आ सकता है, loans and advances, long term loans and advances. Long term loans या एडवांसेस दोस्तों ये हैं जो आपने किसी दूसरे को दे रखे हैं लॉन्ग टर्म बेसिस पे, एक साल से ज़्यादा के समय के लिए आपने दूसरे को लोन्स दे रखे हैं, तो वो दोस्तों आएगा long term loans and advances. इसके अलावा दोस्तों कोई अदर नॉन करंट असेट है तो वो, तो इस तरह दोस्तों हमारी नॉन करंट असेट्स पूरी हुई। अब दोस्तों हमारी बचती है करंट असेट्स। अब करंट असेट्स में क्या है दोस्तों, जैसे कोई करंट इन्वेस्टमेंट है या हमारा स्टॉक या इन्वेंट्री है, ट्रेड रिसीवेबल मतलब जैसे बिल्स रिसीवेबल होते हैं डेटर्स की जैसे उधार सेल करने पर, उसी तरह के दोस्तों ये ट्रेड रिसीवेबल्स होते हैं। इसके अलावा दोस्तों करंट में क्या क्या आ सकता है, और दोस्तों कैश आ सकता है या कोई शॉर्ट टर्म लोन्स है वो आ सकते हैं, और कोई अदर करंट असेट है तो वो आ सकती है। तो इस तरह दोस्तों हमारा असेट भी पूरा हुआ। पहला हमने पढ़ा था दोस्तों इक्विटी एंड लाइबिलिटी, दूसरा दोस्तों हमने पढ़ा असेट्स। असेट्स में दोस्तों हमने दो पढ़े, नॉन करंट और करंट। नॉन करंट में दोस्तों हमने पढ़े fix assets, non current investment, deferred tax assets, long term loans, advances और अदर करंट। और करंट में दोस्तों हमने पढ़े current investment, inventories, trade receivables, cash और शॉर्ट टर्म लोन्स वगैरह। अब दोस्तों Balancesheet तो बन गई, इसमें दोस्तों हमें नोट भी शो करने पड़ते हैं। जैसे दोस्तों हमने इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ में दोस्तों जो शेयर कैपिटल हमने लिखी थी, तो शेयर कैपिटल का पूरा ब्यौरा, मतलब शेयर कैपिटल में हमने कितने मांगे, वहाँ पर कितने नहीं चुका है, कॉल सेल एरियर कितने हैं, मतलब पूरा हिसाब किताब हमें नोट के रूप में नीचे शो करना होगा। तो इस तरह से दोस्तों कंपनी अधिनियम 2013 के शेड्यूल 3 के अनुसार यह Balancesheet बनाई जाती है। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगले वीडियो में दोस्तों हम इसके सवाल देखेंगे कि Balancesheet कैसे बनाए जाते हैं और नोट कैसे दिया जाता है। तो दोस्तों वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।